नमस्कार, आपके साथ मैं हूं रेशम खान और स्वागत है आप सभी का N27 bhakti में। हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को diwali मनाई जाती है और इस साल रोशनी का ये पर्व 12 नवंबर को है। वहीं बाजारों में diwali की रौनक देखते बन रही है। diwali की खुशियां मनाने के लिए लोग तैयार हैं। घरों में सजावट चल रही है, शॉपिंग और आभूषणों की खरीदारी हो रही है। diwali का पर्व हिंदू धर्म में बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मान्यता है कि इसी दिन प्रभु श्री राम रावण की लंका विजय कर वापस अयोध्या लौटे थे और इसी खुशी में अयोध्या वासियों ने राम और सीता जी के स्वागत में दीपक जलाकर प्रसन्नता व्यक्त की थी। तभी से diwali मनाने की शुरुआत मानी जाती है। वही पंचांग के आधार पर देखा जाए तो इस बार कार्तिक अमावस्या तिथि 12 नवंबर को दोपहर 2:44 से लेकर 13 नवंबर को दोपहर 2:56 तक है। वहीं उदय तिथि के आधार पर 13 नवंबर को कार्तिक अमावस्या है और इस साल diwali 12 नवंबर रविवार को है और उस शाम को माता लक्ष्मी की पूजा की जाएगी और दीप जलाए जाएंगे। वहीं आपको बता दें 12 नवंबर को माता लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा का शुभ मुहूर्त शाम 5:07 से प्रारंभ है और उसका समापन शाम 6:57 पर होगा। ऐसे में आपको diwali की पूजा के लिए 1 घंटा 50 मिनट का मुहूर्त प्राप्त होगा। वहीं आपको बताते चले, diwali की पूजा सामग्री में आप धूप, दीप, रोली, कुमकुम, अक्षत, हल्दी, सिंदूर, केसर, कपूर, कलावा, दुर्वा, फल फूल, गन्ना, पान का पत्ता, गुलाब और चंदन आदि सामग्रियां आप ले सकते हैं। वहीं आपको बताते चले, घर के ईशान कोण या उत्तर दिशा में एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं। इसके बाद गणेश लक्ष्मी की प्रतिमा स्थापित करें। सबसे पहले गणेश लक्ष्मी का आचमन करें, फिर गंगा जल में पानी मिलाकर गणेश जी को स्नान कराएं और इसके बाद लक्ष्मी जी को स्नान कराएं। फिर माँ लक्ष्मी जी को गुलाब या कमल का फूल चढ़ाएं और उन्हें गुलाब का इत्र और वस्त्र अर्पित करें। इसके साथ ही गणेश जी को वस्त्र, फूल और चंदन का इत्र चढ़ाएं। फिर laxmimata को गणेश जी के सामने पूजा की सभी सामग्री अर्पित कर दें। सभी देवी देवताओं की अपनी अनामिका उंगली से चंदन और अक्षत लगाएं। इसके बाद देवी लक्ष्मी और गणेश जी की विधि विधान से पूजा करें। पूजा के दौरान कमल गट्टे की माला से मंत्रों का जाप करें और उनकी आरती उतारें। मां लक्ष्मी और गणेश जी के समक्ष दक्षिणा चढ़ाएं और पूजा के बाद मंदिर में दान कर दें। पूजा समाप्ति के बाद एक बार फिर से उनकी आरती उतारें और पूजा में हुई गलती की क्षमा मांग लें। मां लक्ष्मी को खीर बेहद प्रिय है। इस diwali आप खीर का भोग उन्हें ज़रूर बनाएं। इसके अलावा diwali पूजा में आप सिंगाड़ा, अनार, नारियल, पान का पत्ता, हलवा और मखाने का भोग लगा सकते हैं। इस दिन माता लक्ष्मी को सफ़ेद और गुलाबी रंग की मिठाई चढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही गणेश जी को मोतीचूर या बेसन के लड्डू और पीले मोदक का भोग भी आप लगा सकते हैं। तो आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप सभी को N27 bhakti की तरफ से diwali की हार्दिक शुभकामनाएं।